Bird animal fact YouTube channel में आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा इस दुनिया में एक बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर डॉग ब्रीड की, जिसको house pet के लिए रखा जाता है। इस डॉग का नाम है Rottweiler और इसको Rottweiler भी कहा जाता है। चलिए वीडियो में इस डॉग के बारे में डिटेल से जान लेते हैं। कहीं कहीं पे लिखा गया है कि इस डॉग का जो ओरिजिन है वो जर्मनी से है और कुछ सोर्सेज में ऐसा भी लिखा गया है कि इस डॉग का जो ओरिजिन है वो रोमन है, यानी सबसे पहले इस डॉग की जो ब्रीड है वो रोमन में पाई गई थी। अभी वर्तमान समय में तीन तरह के Rottweiler पाए जाते हैं, जर्मनी, अमेरिकन और रोमन रॉटवीलर्स। अब बात कर लेते हैं इनके Size के बारे में। तो ये जो डॉग ब्रीड है इसकी जो हाइट होती है वो साठ से लेकर सत्तर सेंटीमीटर के बीच में होती है और इसका जो वज़न होता है वो पचास से लेकर साठ किलो के बीच में होता है। वहीं जो फीमेल Rottweiler dog होती है वो हाइट और वज़न में मेल Rottweiler dog से बहुत छोटी होती है। इनकी जो बॉडी होती है वो स्ट्रेट, स्ट्रॉन्ग और बहुत ज़्यादा फर्म होती है। गर्दन इनकी काफ़ी मोटी और स्ट्रॉन्ग होती है। अगर बात कर लें इनके कलर की तो इसकी जो पूरी बॉडी होती है वो ब्लैक कलर में मिलती है और इसके गाल, थ्रोट, चेस्ट और इसकी जो टांगें होती हैं वो टेन कलर में पाई जाती है। टैन कलर यानी पेल ब्राउन कलर में। ओवरऑल देखा जाए तो यह ब्रीड एक मैस्कुलर डॉग की ब्रीड की प्रजाति की है, यानी Rottweiler एक भारी भरकम कुत्ते की प्रजाति है। जो फीमेल Rottweiler dog होती है वो एक बार में लगभग आठ से लेकर बारह बच्चों को जन्म देती है। इस डॉग की जो प्रजाति है इसका जो बाइट फोर्स है वो तीन सौ अट्ठाईस पी एस I है, जो कि बाकी जो डॉग ब्रीड है उनके कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा है। इस डॉग को अक्सर चबाने की आदत लगी होती है, जिसको इंग्लिश में चीविंग भी कहते हैं। अगर इसके सामने आप प्लास्टिक्स या टॉयस रख दो तो ये उनको चबाने लग पड़ता है। इसकी Running speed है तीस से लेकर चालीस किलोमीटर पर आवर की, यानी ये एक घंटे में लगभग तीस से लेकर चालीस किलोमीटर की दूरी को तय कर सकता है। आइए इसके नेचर के बारे में कुछ और जान लेते हैं। Rottweiler आमतौर पर एक बहुत ही ज़्यादा लॉयल, डिवोटेड, ओबीडियंट और कॉन्फिडेंट डॉग है। ये एक फियरलेस और करेजियस है, यानी बिल्कुल निडर और बहादुर कुत्ते की प्रजाति है। ये हमेशा अलर्ट रहता है और ख़तरा महसूस होने पर तुरंत ही एक्टिव हो जाता है। इसके साथ साथ ये फैमिली और फैमिली ओनर्स को और होम को बहुत ही अच्छे से प्रोटेक्ट करता है। ये ब्रीड बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और स्मार्ट होती है। इनको अक्सर ट्रेनिंग की, सोशलाइजेशन की और एक्सरसाइज की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि इनको सोशलाइज इसलिए किया जाता है ताकि ये आपस के लोगों से घुल मिल जाएं और किसी भी स्ट्रेंजर पर जल्दी अटैक ना करें। स्वभाव से ये हमेशा बहुत ज़्यादा काल्म और क्वाइट रहता है, यानी चुपचाप रहता है और ये जल्दी भौंकता नहीं है। लेकिन अगर इसको आपने घर में चार से लेकर छः घंटे तक अकेला छोड़ दिया तो ये बहुत ही ज़्यादा रेस्टलेस हो जाता है और बहुत ही ज़ोर से बार्क करता है, यानी भौंकता है। Rottweiler dog को अपने ओनर से आई कांटेक्ट करना इसको बहुत ही अच्छा लगता है और ऐसा भी एक्सपर्ट लोग कहते हैं कि ये एक first time pet dog breed नहीं है, यानी जो लोग फर्स्ट टाइम कुत्ते को पालना चाहते हैं तो वो कोई दूसरा कुत्ता खरीद लें, बल्कि Rottweiler को ना खरीदें, क्योंकि इसको एक एक्सपर्ट के द्वारा ही हैंडल किया जाता है।
ऐसे कई केसेस पाए गए हैं जिसमें Rottweiler dog ने लोगों पर अटैक किया है और उनको लहूलुहान किया है। अक्सर लैक ऑफ सोशलाइजेशन और लैक ऑफ ट्रेनिंग और एक्सरसाइज की वजह से ये कुत्ते बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाते हैं और इनका अग्रेशन बहुत ही ज़्यादा भयानक होता है, जिसको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। अगर बात करें इन कुत्तों की प्रजाति में बीमारियों की, तो ये कुत्ता जो है वो परवो वायरस से बहुत ही जल्दी अटैक में आ जाता है और ये बहुत ज़्यादा ससेप्टेबल है परवो वायरस से। ससेप्टेबल यानी वो बीमारी जो इस कुत्तों को बड़े ही आसानी से हो जाती है। फ्रेंड्स, जो कुत्ते पालते हैं उन लोगों को पता होगा कि परवो वायरस एक बहुत ही ज़्यादा जानलेवा बीमारी है और जब ये कुत्ते को हो जाती है तो कुत्ता खाना पीना छोड़ देता है और उसको खून की उल्टी भी आने लगती है। जल्द से जल्द अगर कुत्ते का इलाज नहीं कराया गया तो उसकी मृत्यु निश्चित हो जाती है। दूसरी जो बीमारी इस कुत्ते को लगती है वो है मोटापा यानी ओबेसिटी, क्योंकि इस कुत्ते को बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है ताकि इसका जो फैट है वो बर्न हो जाए। अगर इसको एक्सरसाइज ना किया गया यानी घुमाया फिराया ना गया तो इसका जो फैट होता है वो इसको मोटापे की ओर लेके आता है। फिर ये कुत्ता जिस क्वालिटीज़ के लिए जाना जाता है उस क्वालिटीज़ का ये नहीं बन पाता। अपने देश में इस कुत्ते का जो प्राइस है वो है दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच में। कृपया वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी शेयर और सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सब लोगों तक पहुंच जाए। अगले वीडियो में बात करूंगा किसी और कुत्ते की प्रजाति पर। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। Thank you, bye bye.